नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. आप देख रहे हैं हमारा चैनल technology with Vivek, जहां हम मोबाइल और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए काफ़ी सारे वीडियोस लेकर आते रहते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सके। आइए दोस्तों, आज का जो वीडियो लेकर आए हैं आपको Facebook और Instagram की एक बहुत इंटरेस्टिंग जो है वीडियो बताने वाले हैं। दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है कि ये दोनों कितने सुरक्षित हैं। ये निर्भर करता है आपकी Facebook history पे, आप जो है इसको कैसे मैनेज कर सकते हैं। और इसके लिए आपको करना क्या है, अपने Facebook पर चलना है। Facebook पर आने के बाद आपको सेटिंग्स पर आना है और यहाँ पर आप ये जो देख रहे हैं मेटा का अकाउंट सेंटर, यहाँ पर टैप कर दीजिए। आप जैसे ही यहाँ पर टैप करेंगे मेटा के अकाउंट सेंटर पर, तो आपको अकाउंट सेटिंग्स पे जो तीसरा ऑप्शन दिख रहा है, your information and permissions, यहाँ पर आ जाइए। सबसे आखिरी में आप देख रहे हैं यहाँ लिखा हुआ है search history. ये जो इंफॉर्मेशन परमिशन है, यहाँ search history पर आ जाइए। क्योंकि मेरे जो अकाउंट है Facebook और Instagram ये सिंक हैं आपस में, इसलिए आपको इस तरीके से देखने के लिए मिल रहे होंगे। अब आप पहले Facebook पर टैप कीजिए, यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा कि ये आ, मेरी अभी तक की पूरी search history है। मैं इसको डिलीट करता रहता हूँ। आप वन बाई वन भी इसको डिलीट कर सकते हैं। दूसरा, आप Instagram पे आ जाइए। आप Instagram पर आएंगे, देखिए यहाँ पर अभी कोई search history नहीं है क्योंकि मैंने इसको भी जो है डिलीट कर दिया है। आप यहाँ दिख रहा है कीप सर्चेज फॉर, इस डिफ़ॉल्ट पर क्लिक कीजिए। यहाँ से आप इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। देखिए डिफ़ॉल्ट पर लिखा है you will see all of your Facebook searches from the past year, your Instagram searches are only stored for thirty days. तो दोस्तों ये तीस दिनों तक सिर्फ Instagram के सर्चेस को रख सकता है, लेकिन Facebook को ये पास्ट ईयर तक भी रख सकता है डिफ़ॉल्ट में। तो आप चाहें तो इसको यहाँ पर तीन दिन का कर सकते हैं। ये देखिए, ये जैसे ही चेंज हो जाएगा तो आपको बताएगा कि चौबीस घंटे में इसको एक्शन इस पर हो जाएगा। ये आप सात दिन का कर सकते हैं। इसी तरीके से आप यहाँ कस्टमाइज़ कर सकते हैं दोस्तों। अब आपको करना क्या है, नीचे जो आपको ऑप्शन दिख रहा है क्लियर और सर्चेस का, यहाँ पर क्लिक कीजिए। लिखा है लास्ट आवर तक की सर्चेस को क्लियर करना चाहते हैं क्या, ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन है कस्टम करने के लिए। मान लीजिए आपको कल का करना है तो आप यस्टरडे कर दीजिए। हम ऑल टाइम का करना चाहते हैं तो मैंने यहाँ पर ऑल टाइम पर जो है यहाँ पर टैप कर दिया है और क्लियर ऑल हिस्ट्री पर जो है क्लिक कर दिया है। ये देखिए दोस्तों, नीचे आ रहा है क्लियरिंग सर्चेस और अब हमारी पूरी जो है सर्चिंग है, ये देखिए Facebook का भी ज़ीरो हो गया है और Instagram का भी ज़ीरो हो गया है। तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, Facebook की हिस्ट्री को आप मेंटेन नहीं रखिए और ज़रूरी भी नहीं है ये, क्योंकि इसको देखा नहीं जाता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो सकती है उन लोगों के लिए जो आपकी प्रोफाइल का गलत इस्तेमाल करना चाहते हैं या उसके आईडी पासवर्ड को हैक करना चाहते हैं, तो आप अगर अपने हिस्ट्री को बंद रखेंगे तो ये आपके लिए और आपके अकाउंट के लिए, दोनों के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसको अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. Thank you.